हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग बीएससी फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर में जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो क्या है? राइबोसोम्स है। आप लोगों ने यूकैरियोट सेल्स में डिफरेंट टाइप के सेल ऑर्गेनल्स देखे थे, यानी कोशिका अंगक देखे थे। ये सेल ऑर्गेनल्स क्या थे? Nucleus, mitochondria, endoplasmic reticulum, ribosomes, lysosomes, Golgi body, ये सब डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनल्स थे। और प्रोकैरियोटिक सेल्स यानी बैक्टीरिया में क्या देखा था? सिर्फ डीएनए देखा था और राइबोसोम्स के कण देखे थे। तो ये क्या है? एक सेल ऑर्गेनल्स है और कहाँ पाया जाता है? कोशिका में पाया जाता है। अब प्रोकैरियोट सेल्स में तो न्यूक्लियस नहीं होता, ठीक है, यानी उसमें जो राइबोसोम्स पाए जाएंगे वो उसके जो प्रोटोप्लाज्म है उसमें पाया जाए, बिखरे रहेंगे। और यूकैरियोट सेल्स में क्या होता है? न्यूक्लियस होता है। तो न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है? डीएनए होते हैं। और जो साइटोप्लाज्म होता है, साइटोप्लाज्म में क्या होते हैं? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। इस इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे ये राइबोसोम्स के कण जो है वो चिपके रहते हैं और कुछ राइबोसोम जो है वो कोशिका द्रव में बिखरे भी रहते हैं। तो ये क्या हो गया? यानी कोशिका द्रव में पाए जाने वाले छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स हैं या कोशिकी द्रव्य कण हैं। और ये क्या काम करते हैं? प्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं, यानी प्रोटीन सिंथेसिस करके प्रोटीन का निर्माण करते हैं। अब इनके जो टाइप्स हैं, ये <clears throat> जो प्रोकैरियोटिक सेल्स होती है उसमें जो होता है वो सेवेंटी एस टाइप के पाए जाते हैं राइबोसोम्स, और यूकैरियोटिक सेल्स में एट्टी एस टाइप के राइबोसोम्स पाए जाते हैं। ये राइबोसोम्स जो है, यानी ये जो छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स या छोटे जो कण हैं वो दो सब यूनिट्स के मिलके बने होते हैं, एक लार्ज सब यूनिट और एक स्मॉल सब यूनिट। तो जो एट्टी एस टाइप का राइबोसोम्स होता है वो सिक्सटी और फोर्टी एस टाइप के दो सब यूनिट से मिलके बना होता है, और जो सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम्स होता है वो फिफ्टी और थर्टी एस दो सब यूनिट का मिलके बना होता है। तो आज हम लोग डिस्कस करते हैं प्रोकैरियोट में पाए जाने वाले राइबोसोम्स या सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स। तो राइबोसोम्स जो है वो क्या हो गए? राइबोसोम जो है वो कोशिकी कण होते हैं। कोशिकी कण यानी कोशिका में पाए जाने वाले कण या कोशिका द्रव्य कण कोशिका द्रव्य में पाए जाते हैं। इनका औसत जो व्यास होता है वो कितना होता है? इनका औसत जो व्यास है ट्वेंटी थ्री एन एम होता है। और इनका जो भाग है यानी जो राइबोसोम्स के कण हैं उनमें जो सबसे ज़्यादा भाग होता है वो आर आर एन ए का होता है।
यानी जो आरएनए है वो कितने टाइप्स के पाए जाते हैं? तीन प्रकार के। एक हो गया राइबोसोमल आरआरएनए यानी आरआरएनए, दूसरा क्या हो गया एमआरएनए यानी मैसेंजर आरआरएनए, और तीसरा हो गया टीआरएनए यानी ट्रांसफ़र आरएनए। तो ये तीन टाइप के राइबोसोम्स में जो आर आरएनए है वो कैसे होते हैं, सबसे ज़्यादा उनमें भाग पाया जाता है, उनका आर आर एन ए का जो पोर्शन होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, राइबोसोम्स बोला जाता है। तो इनका जो 40 परसेंट से 60 परसेंट जो भाग है वो आर आर एन ए का होता है, यानी राइबोसोमल आरएनए का होता है। और शेष भाग जो है, शेष भाग जो कई प्रकार की प्रोटीन्स का बना होता है, यानी <clears throat> ribosome में 40 से 60 परसेंट तक जो है वो आर आर एन ए पाया जाता है और शेष भाग जो है वो प्रोटीन का बना होता है। इनमें आरएनए के प्रचुरता के कारण, यानी आरएनए बहुत आर आरएनए जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, इसी कारण इसे क्या कहते हैं, राइबोसोम्स कहा जाता है। राइबोसोम जो है वो क्या है, सूक्ष्म कण है, यानी माइक्रो ग्रैन्यूल्स हैं। कहाँ पे लगे होते हैं ये? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की झिल्लियों में लगे होते हैं अथवा फिर कोशिका द्रव में छितरे हुए हमें मिलते हैं। ये जो सेल्स में प्रोटीन का संश्लेषण करते हैं, यानी ये राइबोसोम्स आ, क्या कार्य करते हैं, प्रोटीन का संश्लेषण करते हैं, और इनको कोशिका की फैक्ट्री भी कहा जाता है, प्रोटीन की फैक्ट्री, यानी ये प्रोटीन का संश्लेषण करते हैं इसलिए सेल की प्रोटीन फैक्ट्री भी बोला जाता है। जो राइबोसोम्स होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं, टू टाइप्स के। अब इन अब हम लोग इनका टाइप्स देख लें। राइबोसोम जो है वो कैसी है, चपटी गुलाब रचनाएं हैं, यानी ये कैसे हैं, चपटे हैं और गोल रचनाएं हैं, और दो प्रकार के पाए जाते हैं। फर्स्ट एक हो गया सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स और दूसरा हो गया S C eighty S type के राइबोसोम। तो सेवेंटी एस टाइप के जो राइबोसोम्स हैं वो जनरली कहाँ पाए जाते हैं, बैक्टीरिया में पाए जाते हैं। और कितने आ, इनका व्यास क्या होता है, अट्ठारह एन एम होता है। यानी प्रोकैरियोटिक सेल्स में जो राइबोसोम्स हैं वो सेवेंटी एस टाइप के हैं और इनका व्यास जो है वो कितना है, अट्ठारह एन एम का होता है। और एट्टी एस टाइप के राइबोसोम्स ये कहाँ पाए जाते हैं, एट्टी एस टाइप के राइबोसोम जो हैं वो यूकैरियोटिक सेल्स में पाए जाते हैं, यानी यूकैरियोटिक सेल्स में मिलते हैं। और इनका जो व्यास होता है वो लगभग 20 से 22 एन एम का होता है। यानी जो सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स हैं ये छोटे होते हैं, यानी अट्ठारह एन एम के होते हैं, और एट्टी एस टाइप के राइबोसोम्स जो है वो बड़े होते हैं और ट्वेंटी से ट्वेंटी टू एन एम के होते हैं।
अब ये जो है वो दो सब यूनिट्स के मिलके बने होते हैं। आप इस डायग्राम से देख लें तो आपको और क्लियर हो जाएगा। ये है सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम्स। इनमें देख रहे हैं दो सब यूनिट है, एक ये रेड कलर की दिख रही है और एक ये ब्लू कलर में आपको दिख रही है, यानी दो सब यूनिट्स के मिलके बने होते हैं। तो इनके जो <clears throat> ये रेड कलर का आप देख रहे हैं, एक सब यूनिट जो है वो उसमें तीन लोब होते हैं, यानी एक उभार होता है, तीन तीन जो है वो उभार होंगे और क्या बनाएंगे, बेस या हेड बना लेते हैं। और जो ये बेस है वो कितने जो है वो बेस कैसा होता है, छड़ छड़ रूपी होता है, यानी छड़ के आधार का होता है। और दोनों सब यूनिट जो है आपस में, यानी ये लोब और ये बेस जो है आपस में ऐसे जुड़े होते हैं कि बीच में एक सुरंग बन जाती है, यानी एक कैनाल बन जाती है। और इस जो सुरंग बनी है उसमें से होके मैसेंजर आरएनए, यहाँ पे क्या है एक टनल टाइप का बन गया और उसमें से होके मैसेंजर आरएनए गुजरता है। तो यहाँ पे जब मैसेंजर आरएनए गुजरेगा तो यहाँ पे क्या है, मैसेंजर आरएनए और टीआरएनए आपस में जो है वहाँ पे ज्वाइंट होंगे और प्रोटीन का फॉर्मेशन करते जाएंगे। तो राइबोसोम्स की ये दो सब यूनिट्स हो गई। जो आधारी भाग होता है, बेस भाग होता है, वो बड़ा होता है और उसमें क्या होते हैं, तीन लोब्स ऐसे निकले रहते हैं। ये देख रहे हैं आप, ये तीन लोब्स निकले रहते हैं। और जो आ, बेस होता है आ, वो क्या होता है, छड़ छड़ के आ, आ, आकार का होता है। तो ये आपका हेड भी इसे कह सकते हैं और ये क्या हो गई, इसकी बॉडी हो गई। इसमें बीच में क्या हो जाएंगे, वॉल्टर्ड शीट होती है, यहाँ से वॉल्टर शीट होती है। ये क्या हो गया, लेटरल क्रिस्ट हो गया। और ये क्या हो गया आपका, यहाँ पे ये जो उभार जैसे है वो क्लिफ्ट हो गया। और ये दो लोब है, यहाँ से ये देख रहे हैं, ये इसका दो लोब है। अब इनके कुछ अल्ट्रा स्ट्रक्चर देख लें सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम्स के। तो टू टाइप्स के राइबोसोम्स हो गए, आपको क्लियर हो गया, सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स और एट्टी एस टाइप के राइबोसोम्स। जो सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स हैं वो कहाँ पाए गए, प्रोकैरियोट सेल्स में। अब प्रोकैरियोट सेल्स क्या होती है, प्रोकैरियोट सेल्स जो है वो क्या है, सभी बैक्टीरियल सेल्स होती है, यानी जितनी भी बैक्टीरिया रखे गए हैं वो किस में रखे गए हैं, प्रोकैरियोट्स में रखे गए हैं। तो ultra structure of prokaryote ribo prokaryotic ribosomes या सेवेंटी एस राइबोसोम्स का हम इस, इसका स्ट्रक्चर ये देख लें। जो प्रोकैरियोटिक राइबोसोम्स है यानी सेवेंटी एस राइबोसोम्स है, इस प्रकार के राइबोसोम्स जो है वो कहाँ पाए जाते हैं, बैक्टीरिया में पाए जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में पाए जाते हैं और ई कोलाई यानी एस्चेरिचिया कोलाई बैक्टीरिया में पाए जाते हैं। आपने पिछ पिछले लेक्चर में देखा होगा एस्चेरिचिया कोलाई यानी ई कोलाई का स्ट्रक्चर देखा था, मैंने डिटेल से बताया था आपको। तो उसमें आ, किस टाइप के राइबोसोम्स पाए जाते हैं? सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स पाए जाते हैं। अब प्रत्येक जो राइबोसोम्स है वो दो सब यूनिट्स की मिलके बनी होती है, यानी सेवेंटी एस टाइप के जो राइबोसोम्स हैं उसमें दो सब यूनिट्स जो है वो कौन-कौन सी है? फिफ्टी एस और थर्टी एस, यानी दो सब यूनिट्स से ये मिलके बने होते हैं। इनका जो फिफ्टी एस सब यूनिट्स है वो कैसी होती है? गोलाकार आधार भाग होता है। फिफ्टी एस जो है वो गोलाकार और आधार का भाग होता है, जिसमें क्या होंगे, तीन उभार निकले रहते हैं। इनमें दो किनारे किनारे और एक ऊपर बीच में तीन उभार जो है वो निकले होते हैं। थर्टी एस जो सब यूनिट है उस वो कैसी होती है? छड़ के समान होती, यानी थर्टी एस जो है वो क्या है, सिर्फ छड़ के समान यूनिट होती है। और बाहरी खांच के द्वारा, यानी थर्टी एस में क्या है, एक खांच बनी होती है, ग्रूव होती है। बाहरी खांच के द्वारा जो है वो दो पिंडों में बटा होता है, यानी ग्रूव होने की वजह से क्या हो गया, दो उसमें लोब हो जाते हैं। ये जो दो लोब है वो किससे जुड़े होते हैं? जो आपस में, यानी जो आधारी भाग है और जो उसका नीचे छड़ रूपी भाग है, दोनों आपस में जुड़े रहेंगे, जिससे कि एक बीच में सुरंग बन जाती है। अब फिफ्टी एस तथा थर्टी एस दो सब यूनिट जो हैं वो इस प्रकार जुड़े होते हैं कि दोनों के बीच में एक सुरंग सी बन जाती है, यानी बीच में एक होल सा बन जाता है। जो प्रोटीन संश्लेषण के समय, यानी जब प्रोटीन सिंथेसिस होगी तो इसमें से क्या होगा, मैसेंजर आरएनए अणु इस सुरंग से गुजरता है, इनमें से बीच में से निकलता है, यानी उस सुरंग के बीच में से मैसेंजर आरएनए जो है वो निकलेंगे। आप ऐसे देख लीजिए, ये मान लीजिए सेवेंटी एस टाइप के हैं, ये थर्टी सेवेंटी एस टाइप का ये राइबोसोम्स है, इसमें फिफ्टी, फिफ्टी एस टाइप हो गई, ये थर्टी एस यूनिट हो गई, यानी फिफ्टी एस और ये थर्टी एस सब यूनिट्स हो गई। इनके बीच में से ये जो है वो क्या है, मैसेंजर आरएनए, ठीक है, ये मैसेंजर आरएनए यहाँ पे ये एक बीच में सुरंग टाइप का बना ले, इसमें से मैसेंजर आरएनए जुड़ते हैं। और मैसेंजर आरएनए पे क्या होते हैं, कोडान्स जो लगे होते हैं, यानी U U C C G A, इस तरह से मैसेंजर आरएनए जो है इस पे लगे रहते हैं। यहाँ पे क्या होता है, टीआरएनए होता है। यहाँ पे टीआरएनए की ये यूनिट्स लगी होती हैं टीआरएनए की, जो आपस में यहाँ के जो मान लीजिए यू यू सी है और यहाँ पे ए ए टी सी ये है, तो ये आपस में क्या करते हैं, ट्रांसलेट करते हैं और ट्रांसलेट करके यहाँ पे प्रोटीन का फॉर्मेशन करते जाते हैं। इस तरह से प्रोटीन का फॉर्मेशन होता जाता है। तो जो यूनिट्स है वो आपस में कैसे जुड़ी है कि बीच में क्या बन गया, सुरंग बन गया, और उस सुरंग के बीच में से क्या होंगे, मैसेंजर आरएनए निकलता जाता है और प्रोटीन का फॉर्मेशन करता जाता है। 58 जो सब यूनिट का भार क्या होता है, 58 जो है वो 1.8 point eight into ten to the power six dalton, जिनका मॉलिकुलर वेट है वो क्या है, one point eight into ten to the power six dalton का होता है। और इनमें twenty twenty three S R R N A पाए जाते हैं और five S R N A के एक एक अणु होते हैं। यानी जो इनके सब यूनिट्स होते हैं फिफ्टी एस, ये जो जो दो सब यूनिट्स है इसमें जो फिफ्टी एट सब यूनिट्स है इनका मॉलिकुलर वेट, सिर्फ इनका मॉलिकुलर वेट क्या हो गया, one point eight into ten to the power six dalton हो गया। और ये इनमें क्या पाया गया, इनमें पाया गया ट्वेंटी एस टाइप का, ये तो इतना वेट हो गया, twenty three S R R N A यानी राइबोसोमल आर एन ए और five S five S ribosomal R N A के दो अणु, यानी इसके एक, एक इसके दो अणु पाए गए। और इसमें क्या पाया गया, प्लस प्रोटीन, प्लस प्रोटीन पाया गया। तो ये जो सब यूनिट्स हैं फिफ्टी एस वो कित, आ, कितने मॉलिकुलर वेट की है, one point eight into ten to the power six dalton. और इनमें जो अणु हैं वो किसके बने हुए हैं, ये twenty three S R R N A और five S R R N A plus protein के। और जो thirty S thirty S sub units हैं ये कितने भार की होती है, वो one point zero into ten to the power six dalton की। इनका molecular weight thirty eight sub units का क्या होता है, one point zero into ten to the power six dalton. और इनमें क्या पाए जाते हैं, twenty one twenty one proteins और sixteen S R R N A पाया जाता है। यानी इसमें जो प्रोटीन है वो कितना, यहाँ पे क्लियर कर लीजिए, थर्टी फोर प्रोटीन्स हो जाती है। और ये जो थर्टी एस सब यूनिट्स हैं इसमें क्या इनका इनका मॉलिकुलर वेट क्या है, one point zero into ten to the power six dalton. और इनमें क्या पाए गए, इनमें सिक्सटीन एस टाइप के आर आर एन ए पाया गया, प्लस कितनी प्रोटीन पाई गई, twenty one protein, twenty one protein पाई जाती है। तो ये जो सेवेंटी एस टाइप के, ये क्या है, सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स है।
और कहाँ पाए जाते हैं? प्रोकैरियोट सेल्स में पाए जाते हैं। ये तो था प्रोकैरियोटिक राइबोसोम्स यानी सेवेंटी एस टाइप का। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे एट्टी एस टाइप के राइबोसोम्स जो किस में पाए जाएंगे? यूकैरियोटिक सेल्स में पाया जाता है। Thank you.